को माननी प्रधानमंत्री जी से समवात के लिए आमंत्रित करता हूँ यह नरेंद्र जी को नरेंद्र का नमस्तार माननी प्रधानमंत्री जी नमस्ते सबसे पहले हम आपको धनवात देते हैं हम पतीपती दोनों को चश्मा आह गया इतना कैसे जल्दी जल्दी चश्मा आ गया हम स्वाइगा काम करते हैं अच्छा चाव सोई दख़े के कारव हो गया माननी मुखमंत्री जी को भी बहुत बहुत धन्वा देते हैं लेकिए पहले पश्पन में आँखों की कसरत के लिए दादी मां घर में कहती जी चलिए सुई धागा परो करके देखिए तुमाने आँख ठीक एक नहीं है लेकिन आप तो सुई धागे का काम करते हैं और आपकी दोनों की आखे चुष्मा और जी श्रीमान को कये तो आज आप नए फ़रोमें ग्रफ वेश्ट कर रहे हैं अangen श्रीमान महुंद है यह कलर किस ने बना ए मखान का कलर किस ने दाइक आयक यह आपने की इस पत्नी ने दाइक कर I अच्छा उन्हीं की चलती है जी यह पेंटिंग भी उन्हीं ने बनाई है अच्छा वाँ अच्छा परिवार में आस्पडोस और रिस्से नाते में इस नया मकान मना मिला है तो क्या लग रहा है सबको कैसा महोल है आज पक्का आवास मिलने से स्रीमान मुझे बहुत लाब हुआ है आज मेरी समाज में प्रतिष्ठा बढ़ी है कच्छा मकान होने से मेरी बेटी की सर्प के काड़ने से मिरत्य हो गई माननी कच्छे मकान में स्रीमान महोदय मेरी बच्ची की सर्प के काड़ने से मिरत्य हो गई 24 दिन के अंक्राल में मेरे बेटे की मिरत्य हो गई कुछ समय के बाद सासन के सम्मल्द से मुझे समर्ने का अबसर मिला माननी महोदय मैं सिलाई का काम जानता हूँ कुछ जमीन का भी चुकड़ा है मेरे पास एक भैस भी रखता हूँ माननी महोदय से जो आप देश की सेवा के लिए समर्पित हैं चाहे वो तीन सो सत्तर हो या तीन तलाक हो या आवाज के माध्यम से गरीब जनता का सहयोग हो तो नरेंद्र जी नरेंद्र जी क्या चुना पुना लड़ने का इरादा है क्या तो आप इतनी सारी बाते बोल रहे हो सबसे पहले हम आपको आशिरवाद देते हैं धन्यवाद जी धन्यवाद जी धन्यवाद हमें हमें माताओं के अशिरवाद हमारी सबसे बड़ी शक्ति है और इसलिए आपने सही कहाई आपके पती जो कह रहें वह गलत कह रहें हर माता का अशिरवाद मेरी बहुत बड़ी पूंजी है आपने मेरको तो उच्च्वला के साथ गेस दिये मेरको किचन मना है मेरको सोचाल ने भी दिया मेरा आग्रे आपसे निवेदन है बहुत ज्यादा मेरे घर पर आमंत्रित आएं और मेरे आथ की चाय और पूया खाएं और आप आमंत्रित हुआ करने का आप मेरे को हाजा ना न में जवाब दया चली अपका निवंतर पholder आख़ो पर और मुझे मैं भी इश्वर से पलत ना करूंगा कि आपके हात से भोजन प्राप्त करूं कि और ये मोका मेरे नसीद में आ जाएं मेरे लिए सब से खुशीट 3 को थिन होगा हमको भी इतना धन्य होगा कि हमारा जीवन सफल हो जाएगा आज मेरा साइद मुझे मानी महुद है जो मुझे गम प्रकृति ने दिया मैं समझ नहीं पा रहा हूँ गम बढ़ा था आज मुझे खुशी बढ़ी है वाँ मुझे बता है कि इस घर के स्विकृति पत्र में आपक भी नाम है जी महुद है तो ये कभी मन में नहीं हुआ कि ये पत्ति के नाम पर मकान चला जाएगा तो क्या होगा नहीं स्रीमान मेरे साथ पूर्ण सायोग रहता है अच्छा चलिए अच्छा है इस योजना का एक बहुत बड़ा लक्ष हमारी बहनों का सश्रक्ति करन भी ह अच्छा ये बताईए कि आप जो कामकाज करते हैं अब पहले घर की तुलना में इस नए घर में आने के कारण आपका जो खुद का कारोबार है उसमें क्या बढ़लावाएगा जी मैंने आजीव का मिसंद से जो का समू का अगठन किया उससे मैंने सिचाइब स्लाई का प्रसिच्चन भी लिया है आज मेरा कारोबार भढ़िया मेरे दालोटी चल रही है उस माध्यम से कितनी वहां कितने लोग हैं जो आपके कपड़े बनवाने आते हैं किस प्रकार के प्रेक बनाते हैं एसे खश्ट। extending का आज मैं अपने घाओ के बच्चों को अपने बच्चे मानक़ के गढबेरिस लाइक काम कर रहा हूं ओदे अच्छा हुनके गढविश बनाते हो जी महुत है वह चलिया फिर दो यह बच्ची जब पढ़ कर लिक करके बड़े होंगे घ आपना जो बच्पन की फोटू देखेंगे तो आपकी याद आएगी? मेरी पद्नी भी सिलाई का काम करती है, मेरी नहीं होगे. एक दिन में कितने मना लेते हैं आप? एक दिन में अभी तो आट-दस कपड़े बनाती हैं, सर. तो आपकी दोनों की कोई ट्रेनिंग हुई थी क्या? जी, कहां हुई ट्रेनिग? आजिब कामिसन केता है, जिला पंचाज में, सिरीमान महुदे. अच्छा, कितने दिन गए उस ट्रेनिंग में? आट-दिन ट्रेनिंग लिए चुकी मैं इस काम को जानता हूँ, मेरा ये पैत्रिक कामास है. चलिए, नरंदर जी और अनिता जी, आपको बहुत-बहुत शुब कामना हैं. आपको प्रधान मंत्री आवास योजना से अपना पक्का घर और आजिविका, मिशन से रोजगार का वाउशल, दोनों का लाब मिला है. केंदर सरकार और मद्रदेश सरकार दोनों का यही लक्षा है कि सरकार की सभी योजनाओं का लाब, सभी गरीब से गरीब परिवार तक पहुँचे ताकि हमारा गाव और हमारा गरीब भी आत्मनिर्भर बने और देश भी आत्मनिर्भर बन सके